Welcome guys. तो गाइस कैसे हो आप सब? तो आज का जो हमारा टॉपिक है ना यार, बहुत ही इजी टॉपिक है। तो यार यहाँ पर आप देख सकते हो कि यार लिखा क्या हुआ है, सेल डिवीजन। तो सेल डिवीजन अगर हिंदी देखें तो क्या होता है, कोशिका विभाजन। अगर आप कोशिका जानते हैं तो बहुत ही सिंपल से आप समझ सकते हैं। क्लियर? कोई बात नहीं, अगर नहीं भी समझे हैं तो आप यहाँ पर समझ सकते हैं, ठीक है। कुछ बातों को याद करना पड़ेगा और कुछ बातों को बातों को आपको ध्यान देना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा क्या हुआ है, सेल डिवीजन, यानी कह सकते हैं हिंदी में कोशिका विभाजन। क्लियर? तो यहाँ पर अगर हम देखें सेल डिवीजन का जो डिफिनेशन कुछ इस प्रकार के, कि यहाँ पर लिखा क्या हुआ है सेल डिवीजन। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सेल डिवीजन का जो कह सकते हैं डिफिनेशन है कुछ इस प्रकार के, लिखा क्या हुआ है कि the breaking of one cell to form two or more cells. कहने का मतलब है कि एक कोशिका टूटकर दो या दो से अधिक कोशिका का निर्माण करती है, तो गाइज वही तो आपको कहलाती है क्या, तो यहाँ पर इज कॉल्ड सेल डिवीजन. तो वह आपको क्या कहलाता है, सेल डिवीजन कहलाता है। कहने का मतलब यह है साथी कि द, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लिखा क्या हुआ है कि the breaking of one cell to form two or more cells is called cell division. यानी एक कोशिका है, क्लियर, और एक कोशिका से एक या अधिक कोशिका जब ये निर्माण करती है तो वही आपको कहलाता है सेल डिवीजन। तो यह बातें आपको ख्याल रखनी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सेल डिवीजन का जो परिभाषा था कुछ इस प्रकार के था। यहाँ पर यह सेल डिवीजन का क्या है, यह डिफिनेशन है, बहुत ही सिंपल डिफिनेशन है अगर आप समझे तो, ठीक है। तो यहाँ पर आप आगे देख सकते हैं कि आगे अब क्या-क्या लिखा हुआ है। तो यहाँ पर आपको देखने को क्या मिल रहा है कि लिखा क्या हुआ है कि the cell which divides is called mother cell and the new cell formed after division is called daughter cell. कहने का मतलब है कि the cell which divides is called mother cell, कि यहाँ पर जो हमारी कोश-, जिस कोशिका का विभाजन होता है उसे हम कहते हैं मदर सेल, क्लियर। और यहाँ पर लिखा हुआ है and the new cell formed after division is called daughter cell, यानी हम कह सकते हैं कि विभाजन के बाद वाली नई कोशिका को हम डॉटर सेल कहते हैं। यहाँ तक बात आपको ख्याल रखनी है, क्लियर। तो यहाँ पर आगे आप देख सकते हैं कि और भी आगे क्या-क्या लिखा हुआ है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि cell division in animals is carried out by the centrosome, cell division in plants takes place through the cell plate. कहने का मतलब है कि जंतुओं में कोशिका विभाजन सेंट्रोसोम करता है, लेकिन सेल डिवीजन इन प्लांट्स यानी पौधों में सेल डिवीजन यानी कोशिका विभाजन सेल प्लेट करता है। क्लियर हुआ या नहीं हुआ? ठीक है, तो यह भी बातें आपको यहाँ पर याद रखनी है। तो यहाँ पर अब चलते हैं हिंदी की दुनिया में और आप यहाँ पर देख सकते हैं लिखा क्या हुआ है कि एक कोशिका का टूटकर दो या अधिक कोशिका का निर्माण कर देना आपको कहलाता है कोशिका विभाजन। ठीक है, तो यह थी आपकी छोटी मोटी जानकारी। और यहाँ पर और हिंदी में और आगे देखिए कि लिखा क्या हुआ है कि जिस कोशिका का विभाजन होता है उसे हम मदर सेल कहते हैं और तथा विभाजन के बाद नई कोशिका को हम कहते हैं डॉटर सेल। और इसके बाद आप देख सकते हैं लिखा क्या हुआ है कि जंतुओं में कोशिका विभाजन सेंट्रोसोम करता है और पादप में सेल प्लेट करता है। ठीक है, सेल प्लेट द्वारा होता है। तो गाइस यह थी आपकी छोटी मोटी आज की जानकारियाँ। मिलते हैं एक और नए वीडियो की ओर से, और बने रहना तो जुड़े रहना, और आपका भाई हूँ और हमेशा मैं साथ दूंगा। तो चलिए आज का वीडियो यहीं पर समाप्त होता है।